अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा makhan wala bhuna chicken roast. आप चाहें तो इसे चिकन रोस्ट कहिए, भुना चिकन रोस्ट कहिए, मक्खन वाला, मक्खन यानी कि बटर वाला, मस्के वाला, बढ़िया सा मज़ेदार। चलिए घर पर बनाते हैं झटपट, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बढ़िया सी लजीज रेसिपी बनाते हैं। चलिए बढ़िया सी चिकन रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिए है 800 ग्राम चिकन बोनलेस। चर्बी निकाल लीजिए और मैंने मीडियम पीस किया, आप छोटे पीस कर सकते हैं। और इसकी 2-3 पानी से पहले तो इसे धो लीजिए और छन्नी के ऊपर नितारने रख दीजिएगा। मैंने थाई पोर्शन लिया, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। जब नितर जाए तो एक पातर में यानी कि बड़े से भगोने में डाल दीजिए, उसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार। मैंने 1 छोटे चाय का चम्मच डाला है। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और घर पर काली मिर्चों को पीस लीजिए दरदरा सा, तो वही पीसी हुई 2 छोटे चाय के चम्मच काली मिर्चों के पाउडर डाल दीजिए। आधा कप नॉर्मल टेम्परेचर की दही डाल दीजिए, आप चाहें तो फेंट कर डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे मैरिनेट करना है, आधे पौने घंटे के लिए फ्रिज के अंदर ढक कर रख दीजिएगा। चलिए दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं। पतीली या फ्राई पैन के अंदर मैं आपको बता देती हूँ ये मैं क्या डाल रही हूँ। 2 मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने मोटा मोटा काट लिया है। 2-3 हरी मिर्चियाँ, ज़्यादा स्पाइसी वाली नहीं है, आप आपके स्वाद अनुसार डालिएगा। और वो जो काजू है 12-13 काजू थे और ये 2 मुट्ठी कोथमीर यानी कि हरा धनिया है, ये मैं साइड पर रख रही हूँ ये सारी चीज़ों को। 1 से 2 टेबलस्पून जितना तेल डाल दीजिए और तेल गर्म हो जाए तो प्याज डालकर प्याज को फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक बस कलर चेंज होना शुरू ही हो, वहाँ तक आपने फ्राई करना है। जब आप देखें कि देखिए हल्का कलर शुरू हुआ ना चेंज होना, तो यहाँ पर हरी मिर्चियाँ डाल दीजिए और काजू डालकर इन्हें 1-2 मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। जब 1-2 मिनट हो जाए चूल्हे को कर दीजिए बंद। और यहाँ पर 2 मुट्ठी मैंने जो कोथमीर यानी कि हरा धनिया लिया है, बस उसे मैं डालकर मिक्स कर लेती हूँ। चूल्हा बंद है और इसे ठंडा होने के लिए साइड पर रहने दीजिए। जब अच्छा खासा ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए ये सारी चीज़ों को। 1 कप पानी डाल दीजिए और बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। तब तक ब्लेंड कीजिए जब तक पेस्ट नहीं बन जाता ऐसे, और इसे साइड पर रख दीजिए। 1 घंटा हो चुका है चिकन को मैरिनेट होके, तो 4 से 5 टेबलस्पून भरकर बटर, मक्खन, मस्का आप कहते होंगे, वो डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। अच्छा मेल्ट हो जाए तो मैरिनेट करी हुई चिकन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट पर ही रखिए और इसे तब तक पकाएं जब तक पूरी तरीके से चिकन का पानी ड्राई आउट नहीं हो जाता, दोनों ओर से गहरे स्पॉट्स नहीं आ जाते, तब तक इन्हें पका लीजिए। आप चाहें तो फास्ट आंच पर, आप चाहें तो मीडियम आंच भी रख सकते हैं। बार बार उलट पलट करते हुए चलाते जाइएगा हाँ इसे।
अच्छा, ये फ्राई पैन बहुत वज़नदार है ना, तो मुझसे मैनेज <laughs> नहीं हो पा रहा, तो मैंने चेंज कर दिया फ्राई पैन। आप वही सेम फ्राई पैन रखिएगा। आप चाहें तो एक ही पतीली या जिसमें भी बना रहे हैं गहरा वाला फ्राई पैन ले लीजिए, तो सारी तीनों चीज़ उसी में ही हो जाएगी। प्याज का भी हो जाएगा, ये चिकन का भी हो जाएगा और ग्रेवी भी उसी में ही पक जाएगी। और मैंने है ना जब ट्रांसफ़र किया ना उस फ्राई पैन से इसमें, तो मैंने 2 टेबल स्पून मक्खन और एक्स्ट्रा डाला है। ये टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो आप स्किप कर सकते हैं। चलिए, अब तकरीबन आप देख सकते हैं चूल्हा तो फास्ट पर ही है और अच्छे गहरे स्पॉट्स आने लगे हैं, आप देख रहे हैं। इसे मैं साइड पर हटा देती हूँ और ये जो मक्खन है बटर मस्का, चूल्हा मैंने कर दिया बंद। उसको मैं है ना जिस पतीली में बना रही हूँ उसमें आप देख सकते हैं ये सारा मक्खन मैं उसमें इस्तेमाल कर लेती हूँ, सो that हमें ज़्यादा मक्खन चाहिए नहीं होगा ना, क्योंकि मक्खन वाली ही तो है ये हमारी चिकन रोस्ट। चलिए ये सारा मैंने निकाल लिया है। थोड़ा सा आप चाहें तो तेल डाल सकते हैं यहाँ इस समय, नहीं तो टोटली स्किप कर सकते हैं। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और वो जो हरा मसाला हमने पीसा टाइप जो पीस के रखा था ना, वो सारा डाल दीजिए। इसे मिक्स कर लीजिए। चूल्हा फास्ट पर ही है। ये मसाले डालने तो मैं बता देती हूँ क्या क्या है। आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, 1 छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, 1 छोटे चाय का चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, 1.5 या 2 छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मैं कलर के लिए 2 छोटे चाय के चम्मच डाल रही हूँ, आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच डाला है। सारी चीज़ों को डाल दीजिए, डालकर बहुत अच्छे से चला लीजिए, मिक्स कर लीजिए। 1/4 कप पानी मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए, चलाकर हमारी ये ग्रेवी में डाल दीजिए। एक बार इसे मिक्स कर लीजिए। 1 छोटे चाय का चम्मच कसूरी मेथी को क्रश करके मैंने साइड पर रखा था, तो अब ये मैं इसमें डाल देती हूँ और इसमें अच्छा खासा उबाल आ चुका है, तो स्लो आंच करके इसे ढककर तब तक पकाएं जब तक मसाला नहीं भून जाता, तेल नहीं छूट जाता। बीच में 2-3 बार इसे बार बार इस तरीके से खोल खोल कर चेक करते जाओ और नीचे से लगे ना, बस ये चेक करना है। इसी समय मैं यहाँ 1.5 छोटा चाय का चम्मच फिर से यहाँ मक्खन डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं। चुटकी भर नमक एडजस्ट कर लेती हूँ क्योंकि कम लग रहा है, और इसे स्लो आंच करके ढक कर रहने देती हूँ क्योंकि अभी तक पका नहीं है। बीच में इसी तरीके से 2-3 बार मैंने खोला था और इसे अब देख सकते हैं बढ़िया सा नीचे लगा भी नहीं है माशाल्लाह। तेल यानी कि जो घी डाला था वो छूट चुका है। तो यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो हमारी चिकन है वो सारी डाल दीजिए इसके अंदर और इसे मिक्स कर लीजिए। और इसे जब आप मिक्स कर लें तो ढक कर स्लो आंच पर 4-5 मिनट तक पकने दीजिए। थोड़ा सा मसाले के अंदर चिकन भी तो भुनाएगी ना, तो वहां तक पकने दीजिएगा इसे ढककर।
अब यहाँ आपने बहुत ज़्यादा ड्राई आउट करना है तो आप कर सकते हैं, या थोड़ी ग्रेवी टाइप रखना है आप रखिए, टोटली आपके ऊपर है। आप देख सकते हैं मैंने हल्की हल्की थिक थिक ग्रेवी रखी है और जैसे ही देख सकते हैं आप मक्खन यानी कि बटर छूट चुका है, तेल जो आप कहते हैं वो छूट गया है। यहाँ पर मैंने खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दी है और इसका मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद। आप पूरी तरीके से ड्राई आउट करना चाहते हैं, स्लो पर पकने दीजिए चिकन को और अच्छे से ड्राई आउट कर लीजिए। ये बन गई है हमारी बढ़िया सी लजीज मज़ेदार सी लज्जतदार makhan wala bhuna chicken roast की रेसिपी। इसे मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट के अंदर और थोड़े से सैलड और लच्छा पराठा जो गेहूं से बनाया है मैंने उसके साथ सर्व कर रही हूँ। वैसे लच्छा पराठा की रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और मज़ेदार से थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालिएगा इसके ऊपर और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। फ्राई पैन के अंदर जब हम चिकन को पकाते हैं दोनों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स दिला रहे हैं, उसी समय चिकन भी पक जाएगी क्योंकि चिकन के पीसेस छोटे हैं इसलिए। स्पाइस जैसे कि हरी मिर्च, काली मिर्च, मिर्चों का पाउडर, ये सारा चिली फ्लेक्स अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। मक्खन भी आप आपके हिसाब से जितना डालना चाहते हैं डालिएगा। अच्छा, लेकिन भूनना बहुत अच्छे से है मसाले को। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है और बनाएं तो आप मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने, फीडबैक्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।